अगला सवाल माइक नमबर एक से भाई अपना नाम और प्रोग्रेशन जरूर बदा है नमश्कार सर, मेरा नाम अंकुर पंडिस है और मैं एंजिनियर हूँ जैसा कि आपने कहा था अभी कि चिडिया को भी इंटेंशनली मत मारो जब तक उसकी जरूरत ना हो उसको मानेंगी तब तक उसको मत मारो पर यहां हम देखते हैं कि लोगवाग सिर्फ अपने स्वाद को चेंज करने के लिए अपनी जबान को एक अच्छा स्वाद देने के लिए नॉन वेजिटेरियन जो बे जुबन जानवर हैं उनका कतल करते हैं बड़ी बेहरेमी से बाइसाब ने अच्छा सवाल पुछा है कि हदीस मेंने पेश की सुनन निसाई की हदीस नंबर 4209 इसमें लिखा है कि आप नोट किल अस पैरो विदाउट रीजिन एक चिड़ियां का भी कतल ना करो बिना कोई वज़े के बाइसाब का अच्छा सवाल है कि कुछ लोग अच्छे स्वात के लिए अच्छे टेस्ट के लिए लजीज खाना बनाने के लिए जानवरों का परंदों का गतल करते कैसा ही है आप पुछने आजाते हैं नानवेज अलाओड है केने पहले में यह कहना चाहता हूँ अगर आप पुछने आजाते हैं नानवेज तही है केने एक मुसल्मान अच्छा मुसल्मान बन सकता है सोफ पीसद बेजिटेर्ड होने के बाद भी 99Kahana Islam में फर्द नहीं है Islam में गोश खाना फर्द नहीं है लेकिन क्यूνके बुरान में लिखा है सुरह माइदा में सुरा नबर पाँच आएत निबर एक में और सुरह ने सुरा निबर 16 आएत निgemर पाँच में कि Allah ने इजाजद दी है खुदा ने इजाज़त दी है वो जानवर जो भेड बकरी है cattle you can have them for food अल्ला तारी इजाज़त दी इसलिए हम खा सकते है लेकिन अब हम चेक करेंगे कि ये सही है कहने आज साइंस ये कहता है कि कोई भी vegetarian food में एक इनसान को जरुवते 22-23 amino acids को जीने के लिए उसमें से 8 essential amino acids है जो अपने जिसम में नहीं बनते हमारे food में होना जरूरी है हमारे खाने में होना जरूरी है इसे कहते 8 amino essential acids 8 essential amino acids आज की साइंस ये कहती कोई भी vegetarian food नहीं है कोई भी भाजी पाला नहीं है जिसमें सारो आठ amino acids है non-wage food is a good source of protein और एक बाद आज साइंस ये कहती है कि the non-wage food is more nutritious और आप देखेंगे जबी भी कि जो भी जानवर है जो घास फूस खाते है अब भी वर साइन मिल उनके दाथ को आप देखेंगे उनके दाथ चपते है हर भी वरे set of teeth सही एक बाने कई बार बोला है कई बार बोला है और आज भी दोरा रहा हूँ क्योंकि आपने सवाल पूछा है पर इस्लाम में क्या पॉलो होते थे तो जवाब जानते थे लेकिन आपने कुछ मेरी तक्रीर सुने कुछ नहीं सुने मैं पॉरा जवाब दूँगा इन्शाला फिरा बात कर सकते जब आप देखेंगे कानिवरिस अनिमिल जो जो जानवर है जो गोश खाते है लाइन, टाइगर, लेपर्ड उनके पास नोकिली दाते कानिवरिस सेट अफ थी जब आप अपने आपको देखेंगे आईने में, इनसान अगर आईने में देखेंगा देखेंगा कि इनसान के पास चप्टे दात भी है और नोकिली दात भी है हबी वेरिस भी कानिवरिस है अगर खुदा चाहता था करें सिर्फ घास खाए और वेजड़ेबिस खाए तो अल्ला नुकलिय दात क्यों दिये नौन वेश खाने के लिए आज science ये कहती है कि जितने हर भेवरे इनमेरे काव, गोट, चीप वो सिर्फ वेजड़ेबिस खर सकते हैं फ्लेश डाइजेस करीने सकते हैं जितने भी काणे वो इस आनमे इस एंमेरे टाइगर, लेपर, लाइन लेकिन उनली डाइजेस फ्लेश वो घास दालेंगे तो हजम नहीं ने कर सकते हैं, जो इनसान है, हम है आपन long term's time ए बिलि 2009 हुआ हम घासपूर भी राजेस्क कर सकते हैं वजडेबी में राजिस्क कर सकते हैं अगर खुदा चाताथा में चाहँ है अगर हम सरी't भी फ़जडीबिल खा कुछ है मैंने अभी कह चुका हूँ मनुसमिती चैप्ट नमबर 5 वर्स नमबर 31 में चैप्ट नमबर 5 वर्स नमबर 31 में कहा गया मनुसमिती में कि खुदा ने कुछ जानवर बनाए खाने के लिए और कुछ खुराक बनने के लिए अगर खुराग बनने वाले जानवर खा जाते हैं खाने वाले जानवर के जरीए तो ये गुना नहीं है आगे लिखा है मौनुसमिती चाप्टर नमबर पांच श्लोका नमबर 29 में कि अगर आप खाने वाले जानवर खाते हैं तो गुना नहीं है मनुसमिती चाप्ट नमबर पांच वर्थ नमबर चालिस में कहा गया है कि कुछ जानवर कुर्बानी के लिए बनाएंगे अगर आप कुर्बानी के जानवर क्या गतल करते तो गुरा नहीं है अगर आप परेंगे माँ भारत अनुशासन स्पर्व उसके अंदर भीश्म पांडव के बड़े भाई युदिष्टर पांडव के बड़े भाई वो भीश्मे से पुछते है कि हमारे जो पुर्खे एंसेस्टर्स जो मरगे उनको सुकून पोचाने के लिए हम यगना में पूजा में क्या दे तो भीश में कहता है अगर आप भाजी पाला देंगे तो हमारे बाप दादा एक मेने के लिए संतुष्ट रहेंगे अगर आप मचली देंगे दो मेना अगर गोश्ट देंगे तीन मेना अगर आप राबिट खरकोष देंगे पांच मेना अगर बखरी देंगे अगर बखरी देंगे तो पांच मेना अगर आप सूर देंगे छे मेना अगर आप परिंदे देंगे साथ मेना अगर डियर देंगे हिरन आठ मेना और ये पुरा मेन्यू है लंबा मेन्यू है अगर आप बफेलो देंगे बफेलो तो ग्यारा मेना, अगर आप पूर्या गाई जबा करेंगे, एक साल तक आपके दादा पर दादा संतुष रहेंगे, एक साल कुन कहता है, भीश्म युद्धिश्टर थे, माँ भारात में अनुशासन परव, चैप्ट नमर 88, 88 पूरा मिन्यू है, वेद में कई जगा लिखा गया है, कि सादू संत गोश्ट खाते थे, गाई भी खाते थे, तो इससे ये मालूम पड़ता है, कि हिंदू दरम में गोश्ट खाने की मुमानियत नहीं है, लेकिन कुछ मजब है, जो कहते हैं कि जीवत को नहीं मानना चाहिए, मिसाल के जोर्ट में जैनिदम, एटसेटर, और वो ये प्रचार करते है, कि कोई भी जानवर का गतल नहीं करना चाहिए, तो मैं उनसे कहता हूँ, इसलिए गोश्ट खाना हराम है, तो मैं कहता हूँ, अभी साइंस एडवांस हो चुकी, हम जानते हैं कि पेड़ पोधे में जाने, वो भी जीवत है, तो आप पेड़ पोधा क्यों कहते हैं, नहीं नहीं, अभी लॉजिक चेंज हो गया, उनको पहले पता नहीं था नहीं, शेक्रों सार पहले हमें कहा पता था पेड़ पोधे के अंदर भी जाने, वो लॉजिक उस टाइम सही थी, अभी साइन्स क्या पेड़ पोधे को दर्द नहीं होता, जानवर को दर्द होता है, पेड़ पोधे जीवत हैं लेकिन दर्द नहीं होता, इसलिए पेड़ पोधे खा सकते हैं, आज की रिसर्च कहती है कि इवें दे प्लांट्स कें फिल पेन, लेकिन वो जब चिलाते हैं, हम इंसान उसे सुन नहीं सकते, कुए इंसान सिCam 20 साइकल और 20 जार साइकल सस्कें के दर्मियान में सुन सकते, उसके नीचे उपर ने सुन सकते एक अर्मेरिका में इक फार्मर था एक, एक फार्मर था जिसना ऐसा हे, क्यूपन बनाई जब पेड को पौदे को, पानी के दरौत उसे चिलाता था, वो खन्वर्ट होता था, बिट्विन ट्वेंटी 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 सब्सक्राइब, उसे फॉरण पता चला था, पानी चेत, पानी देता था, अब उनकी लॉजिक चेंज हो गए, आखिर बाया बानते हैं कि पेड़ पौ पौदे में तीन, दो सेंसिस कम हैं, जानवर में पांच सेंसिस है, पेड़ में तीन सेंसिस है, इसलिए पेड़ पौदे खाना जाइज है, मिसाल के तोर पर आर्गूमेंट इस एक पर बात उसकी मान भी लूँ, जो नहीं मानता हूँ मैं, मान भी लूँ, और अगर मैं तस सकता है, सुनने सकता है, वो बड़ा होता है और एक आदमी उसका कतल करता है, आप जाके बोलेंगे जज को मिलोड एक कातिल को ज़रा कम सदा देना, क्योंकि मेरा भाई गुंगा था और भेहरा था, आप इसा कहेंगे, आप कहेंगे जज कातिल को डबल पनिश्मेंट दो, बि चीज आपको खाने की जज़ादे दे, वो खा सकते हैं, जो आपके लिए अच्छा है खा सकते हैं, बाकी हराम हैं।